नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED एग्जाम 2022 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 3 नवंबर 2022 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news. PNP latest update को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। DElEd first, second, third, fourth semester date sheet 2022 की अपडेट को देखने वाले हैं और बात करेंगे Semester RESULT के बारे में। जी हाँ दोस्त, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे UPTET, CTET, super TET के हर एक बड़ी अपडेट को। DELED स्कूटनी रिजल्ट के बारे में भी हम इस वीडियो में देखेंगे। एक बात और आपको बता दें, योगी सरकार की कैबिनेट की अहम बैठक आज है। रखे जाएंगे करीब 35 प्रस्ताव। 4000 पदों पर आवेदन 5 तारीख से शुरू हो रहा है। अब पिछड़ी जातियों की सरकार का बड़ा कदम, ठीक है, इस तरह दिया जाएगा लाभ। पूरी अपडेट को हम इस वीडियो में देखेंगे। शिक्षक भर्ती परीक्षा में पास अभ्यर्थी को कर दिया गया फेल, ओएमआर में हेर फेर होने पर हाथ से गई नौकरी। पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप पास हो जाते हैं उसके बाद भी आप फेल हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पास अभ्यर्थियों को कर दिया गया फेल। पूरी अपडेट हम इस वीडियो में देखेंगे। देखिए सभी बच्चे बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं DELED परीक्षा DATE SHEET को लेकर। अब देखिए एक बात और, सेकेंड SEMESTER में जिन बच्चों की 3 बार बैक लग चुकी है, सभी बच्चों ने अपना प्रत्यावेदन फॉर्म सबमिट कर दिया है। अब देखिए सवाल यहाँ पर यह उठता है कि किन किन बच्चों को मौका मिल पाएगा। देखिए गाइस, यहाँ पर एक बात याद रखिएगा, 100% सभी बच्चों को मौका बहुत बार नहीं मिल पाता है। तो इसका इसमें कोई ये गारंटी नहीं कि अगर आपने प्रत्यावेदन फॉर्म सबमिट कर दिया है तो आपको मौका मिल ही जाएगा। एक बात और आपको बता दें, अगर आपने दलालों को किसी को भी पैसा दिया है, मान लीजिए आपने एक्स्ट्रा पैसा दे दिया 1000 2000 रुपये, चलो ठीक है मेरा नाम आना ही चाहिए, तो इसमें भी कोई गारंटी नहीं कि आपका नाम आएगा। ठीक है, बहुत से बच्चों ने ये भी गलतियां किया होगा। तो एक एक करके दोस्तों आज की हम तमाम बड़ी अपडेट हम आपके सामने रखने वाले हैं। DELED परीक्षा DATE SHEET ये रही आपके सामने, ये रही हमारी प्रथम SEMESTER परीक्षा DATE SHEET. उसके बाद दोस्त ये रही हमारी द्वितीय SEMESTER परीक्षा DATE SHEET. उसके बाद दोस्त ये रहा CTET का एग्जामिनेशन फॉर्म। ठीक है, अगर CTET के लिए अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है तो जल्द से जल्द आवेदन कर दीजिए। एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ आप देख सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर CTET में इस बार ये है कि एग्जामिनेशन सिटी डिटेल्स। देखिए अगर आपकी सिटी में सीटें फुल हो जाती है तो फिर दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, फिर आपकी सिटी में ये नहीं शो करेगा कि कितने सीटें खाली है नहीं, तो इसको जरा ध्यान रखिएगा एग्जामिनेशन सिटी डिटेल्स को। बाकी कुछ और अपडेट्स आएंगे तो अपडेट हम आप तक पहुंचाएंगे। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर CTET में इस बार फॉर्म भरे जा रहे हैं। ठीक है, तो जल्दी से आवेदन कर देंगे तो बेहतर होगा। तो एक एक करके दोस्तों आज की तमाम बड़ी खबर को हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले इस अपडेट को जरा देखते हैं हम लोग। प्रयागराज से अपडेट है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा में पास अभ्यर्थी को फेल कर दिया गया। मामला हाईकोर्ट पहुंचा तो हकीकत सामने आई। हालांकि इसके बावजूद उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड अपनी गलती मानने को तैयार नहीं है। बोर्ड हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ अपील करने की भी तैयारी कर रहा है। सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी 2021 की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा पिछले साल 8 अगस्त को कराई गई थी।
आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्र रत्नेश पति त्रिपाठी ने टीजीटी 2021 शारीरिक शिक्षा विषय की परीक्षा दी थी। उत्तर कुंजी से अपने उत्तरों को मिलाने के बाद वह नियुक्ति को लेकर आश्वस्त थे, लेकिन चयन बोर्ड ने उनका परिणाम घोषित नहीं किया। बाद में उन्होंने पूछताछ की तो पता चला कि ओएमआर में गलत गोला भरने के कारण उनकी कॉपी जांची ही नहीं गई। इस पर उन्होंने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। सुनवाई के दौरान यह साफ हो गया कि ओएमआर की तीन प्रतियों में से केवल मूल प्रति में गलत तरीके से अतिरिक्त गोले भरे गए थे। अभ्यर्थी रत्नेश और चयन बोर्ड में सुरक्षित रखी जाने वाली ओएमआर की प्रतियों में सभी गोले सही भरे थे। कोर्ट ने चयन बोर्ड को रत्नेश का परिणाम घोषित करने का आदेश दिया। तो दोस्तों ये सब पूरा मामला है, देख सकते हैं आप लोग कि क्या क्या हो जाता है। देखिए बदल चुकी है पीसीएस मेन परीक्षा की कॉपी। इससे पहले यूपी लोक सेवा आयोग की परीक्षा पीसीएस 2015 में कॉपी बदलने का मामला आ चुका है। सुहासिनी वाजपेयी नाम की परीक्षार्थी के नंबरों में हेरफेर की शिकायत की गई थी। आयोग ने अपनी गलती सुधारते हुए सुहासिनी को इंटरव्यू के लिए बुलाया, लेकिन अंतिम परिणाम में उन्हें सफलता नहीं मिल सकी थी। ठीक है, ये भी मामला था। तो गाइस हो जाता है। तो एक बात याद रखिएगा, कभी भी आप पेपर दे के आइए, अभी आप लोग CTET का पेपर दे के आएंगे, UPTET का पेपर दे के आएंगे, लेकिन आंसर की से आप लोग अपने नंबर जरूर मिला लिया करिए। ठीक है, आप लोग को लगता है कि चलो यार इस बार हमारा पेपर अच्छा नहीं हुआ, लेकिन ये तो श्योर कर लिया करिए कि आपके नंबर बयासी नब्बे नंबर तक पहुंचेंगे या नहीं। इतनी मेहनत करते, इतनी दूर पेपर देने जाते हैं, अगर आप लोग मुश्किल से पंद्रह बीस मिनट लगता है, पंद्रह से बीस मिनट लगेगा आपको आंसर की मिलाने में, डेढ़ सौ क्वेश्चन पंद्रह मिनट लगेगा। ठीक है, तो मिला लेंगे तो बेहतर होगा ना। तो काफी बार ये बच्चे गलती करते हैं, तो ये गलती इस बार आप लोग को नहीं करना है। उसके बाद एक और अपडेट जरा देखते हैं कि यूपी की योगी सरकार अति पिछड़ी जातियों को केंद्र व राज्य सरकार की योजनाओं का सटीक लाभ दिलाने के लिए बड़ा कदम उठाने जा रही है। इसके लिए राज्य सरकार ने कार्य योजना तैयार कर ली है। सरकार उत्तर प्रदेश में मुसहर, सहरिया, वन टांगिया और विमुक्त घुमंतु समुदाय के लिए न सिर्फ आवास की सुविधा मिलेगी, बल्कि सरकार उनके लिए रोजगार के लिए भी प्रयास करेगी। उनकी शिक्षा, व्यावसायिक प्रशिक्षण एवं मूलभूत सुविधाओं का भी सरकार की ओर से प्रयास किया जाएगा। ठीक है, तो क्या क्या अपडेट्स हैं, देखिए हर एक जानकारी आप तक होनी चाहिए कि कहाँ पर किसको क्या फायदा मिलने वाला है। इस अपडेट को जरा देखते हैं। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से combined higher secondary level exam 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन 5 नवंबर से शुरू होने की उम्मीद है। आयोग की ओर से 6 जुलाई को जारी परीक्षा कैलेंडर के अनुसार अभ्यर्थियों को 4 दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे और कंप्यूटर आधारित टीयर 1 की परीक्षा फरवरी या मार्च 2023 में संभावित है।
जानकारी की माने तो केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में चार हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती होने की भी संभावना है। ठीक है, तो जरा इस अपडेट को देखते हैं। कैबिनेट की बैठक में करीब 35 प्रस्ताव को मंजूरी के लिए रखा जा सकता है। इसके अलावा प्रदेश में औद्योगिक निवेश को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2022 को भी मंजूरी मिल सकती है। विदेश में होने वाले रोड शो के दौरान इस नीति का प्रचार प्रसार किया जाएगा, जिससे यूपी में देश दुनिया के उद्यमी अपना उद्योग लगा सकें। ठीक है, तो गाइस हर एक अपडेट इसीलिए हम आप तक पहुंचाते रहते हैं कि कहां पर क्या क्या अपडेट्स हैं, क्या क्या बदलाव हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ये रही हमारी परीक्षा DATE SHEET. ठीक है, प्रथम SEMESTER, द्वितीय SEMESTER. एक बात का और ध्यान रखना है कि जो हमारा गणित का पेपर होगा या संस्कृत या उर्दू का पेपर, ठीक है, द्वितीय SEMESTER में हमारा गणित का पेपर जो ये देखिए ये गणित का पेपर है, यहाँ पर अंग्रेजी का पेपर। इसमें आपको क्लासरूम से बाहर जाने की अनुमति नहीं होती है। मतलब विज्ञान का पेपर जब देने आप क्लास में जाएंगे या या तो हिंदी का पेपर, तब इंग्लिश का पेपर आप तभी देकर निकल पाएंगे जब हिंदी इंग्लिश दोनों का पेपर होगा। ऐसा नहीं कि हिंदी का पेपर हुआ निकल जाए बाहर। पहले नियम अलग था, लेकिन अब नियम बदल दिया गया है, जिस वजह से बच्चों की बैक ज़्यादा आ रही है। कम से कम देखिए बच्चे बाहर निकलते थे, एक घंटे का समय रहता था, कुछ नहीं तो तीस मिनट भी ठीक से देख लिया ना तो आपका अच्छा खासा रिवीजन हो जाता था, ठीक है, तीस मिनट में। लेकिन अब क्या हो गया कि अब आपको क्लासरूम से बाहर जाने की अनुमति नहीं मिलेगी। तो भैया पेपर आउट होता था, लेकिन हर चीज़ की मतलब जो सजा होती है बच्चों को ही दी जा रही है। कम से कम बच्चे इसी वजह से रिवीजन कर लेते थे। देखिए आप पीएनपी को ये चाहिए ना कि टोटल आठ सब्जेक्ट है जैसे हमारे प्रथम SEMESTER में, तो इनका पेपर तीन दिन में क्यों कराया जाता है, आठ दिन में कराया जाए आराम से बढ़िया से। एक दिन में एक एक पेपर हो। हम बता रहे हैं आपको जो बैक आप देखते हैं ना, सत्तर हजार बच्चे फेल हो गए, ठीक है, तो ये दो सौ रेशियो गिर के सीधे आ जाएगा सात सौ बच्चे फेल, क्योंकि सात सौ ऐसा मतलब बच्चे फेल होंगे, मतलब मान के चलिए लगभग निन्यानवे परसेंट बच्चे पास होना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि जो भी बच्चे DELED में एडमिशन लेते हैं वो ग्रेजुएशन कर कर ही आते हैं, एक अच्छा परसेंटेज के साथ आते हैं। ऐसे वो कमजोर बच्चे DELED में नहीं आते। लेकिन अब एक दिन में दो पेपर तीन पेपर होता है तो फिर देखिए दिक्कत आ जाती है। मतलब एक तरीके से वही होता है कि कुछ बच्चों के साथ तो भैया बहुत ही बड़ी नाइंसाफी होती है, उनको जानबूझकर भी फेल कर दिया जाता है। तो ये सब बातें होती रहती हैं। बाकी कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है जहां से आप लोग DELED परीक्षा DATE SHEET को डाउनलोड कर सकते हैं, स्कूटी रिजल्ट की अपडेट को प्राप्त कर पाएंगे, UPTET CTET के लिए आवेदन में जो लिंक दिया गया उसको देख सकते हैं। एक और अगर आपके आईडी से, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके आधार कार्ड से किसी ने फर्जी सिम इशू करा रखा है उसकी भी जानकारी आपको प्राप्त करना है तो कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है। ठीक है, फिर मिलते हैं। Stay connected, have a nice day.